चैनल्स में आपका स्वागत है। इस चैनल पर हम आपको नवीनतम और रोचक विषयों पर वीडियोस प्रदान करेंगे। हमारे चैनल पर रोचक जानकारी, शिक्षा, मनोरंजन और अन्य विभिन्न विषयों पर वीडियो उपलब्ध हैं। आप हमें सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।
आज हम देखेंगे दो डी ट्रांसफॉर्म्स क्या होता है और इस्तेमाल कैसे किया जाता है।
CSS 2D रूपांतरण। CSS रूपांतरण आपको तत्वों को स्थानांतरित करने, घुमाने, स्केल करने और तिरछा करने की अनुमति देता है। 2D परिवर्तन देखने के लिए नीचे दिए गए तत्व पर माउस ले जाएं। इस अध्याय में आप निम्नलिखित CSS संपत्ति के बारे में जानेंगे। परिवर्तन,
ब्राउज़र समर्थन। तालिका में संख्याएं पहले ब्राउज़र संस्करण को निर्दिष्ट करती है जो संपत्ति का पूरी तरह से समर्थन करता है।
CSS 2D तरीकों को रूपांतरित करता है। CSS transform property के साथ आप निम्नलिखित 2D ट्रांसफॉर्मेशन विधियों का उपयोग कर सकते हैं। अनुवाद करना, घुमाए, स्केल एक्स, स्केल, पैमाना, स्क्यूएक्स, तिरछा, तिरछा, आव्यूह,
अनुवाद विधि। ट्रांसलेट विधि किसी तत्व को उसकी वर्तमान स्थिति से ले जाती है, अक्ष और अक्ष के लिए दिए गए मापदंडों के अनुसार। निम्नलिखित उदाहरण दिव तत्व को 50 पिक्सेल दाईं ओर और 100 पिक्सेल उसकी वर्तमान स्थिति से नीचे ले जाता है।
घुमाए विधि। रोटेट विधि किसी तत्व को किसी दिए गए डिग्री के अनुसार दक्षिणावर्त या वामावर्त घुमाती है। निम्नलिखित उदाहरण दिव तत्व को 20 डिग्री पर दक्षिणावर्त घुमाता है।
स्केल विधि। स्केल विधि किसी तत्व के आकार को बढ़ाती या घटाती है, चौड़ाई और ऊंचाई के लिए दिए गए मापदंडों के अनुसार। निम्नलिखित उदाहरण दिव तत्व को उसकी मूल चौड़ाई से दो गुना और उसकी मूल ऊंचाई से तीन गुना तक बढ़ा देता है।
स्केल एक्स विधि। स्केल एक्स विधि किसी तत्व की चौड़ाई को बढ़ाती या घटाती है। निम्नलिखित उदाहरण दिव तत्व को उसकी मूल चौड़ाई से दो गुना तक बढ़ा देता है।
स्केल वाई विधि। स्केल वाई विधि किसी तत्व की ऊंचाई को बढ़ाती या घटाती है। निम्नलिखित उदाहरण दिव तत्व को उसकी मूल ऊंचाई से तीन गुना तक बढ़ा देता है।
स्क्यूएक्स विधि। स्क्यूएक्स विधि किसी तत्व को दिए गए कोण से अक्ष के अनुदिश तिरछा कर देती है।
निम्नलिखित उदाहरण डिव तत्व को अक्ष पर 20 डिग्री तक तिरछा करता है।
स्क्यू वाई विधि किसी तत्व को दिए गए कोण से अक्ष के अनुदिश तिरछा कर देती है। निम्नलिखित उदाहरण दिव तत्व को अक्ष के साथ 20 डिग्री तक तिरछा करता है। तिरछा विधि।
मैट्रिक्स विधि। मैट्रिक्स विधि सभी 2D ट्रांसफॉर्म विधियों को एक में जोड़ती है। मैट्रिक्स विधि छह पैरामीटर लेती है, जिसमें गणितीय फ़ंक्शन शामिल होते हैं, जो आपको तत्वों को घुमाने, स्केल करने, स्थानांतरित करने, अनुवाद और तिरछा करने की अनुमति देता है। पैरामीटर इस प्रकार हैं: matrix, scale X, skew Y, skew X, scale Y, translation X, translation Y.
आज हम देखेंगे तीन डी ट्रांसफॉर्म्स क्या होता है और इस्तेमाल कैसे किया जाता है।
CSS तीन डी रूपांतरण। CSS ट्रांजिशन आपको एक निश्चित अवधि में संपत्ति मूल्यों को आसानी से बदलने की अनुमति देता है। CSS तीन डी ट्रांसफॉर्मेशन का भी समर्थन करता है। 2D और 3D परिवर्तन के बीच अंतर देखने के लिए नीचे दिए गए तत्वों पर माउस ले जाएं। इस अध्याय में आप निम्नलिखित CSS संपत्ति के बारे में जानेंगे। परिवर्तन।
ब्राउज़र समर्थन। तालिका में संख्याएं पहले ब्राउज़र संस्करण को निर्दिष्ट करती है जो संपत्ति का पूरी तरह से समर्थन करता है।
CSS तीन डी तरीकों को रूपांतरित करता है। CSS transform property के साथ आप निम्नलिखित तीन डी ट्रांसफॉर्मेशन विधियों का उपयोग कर सकते हैं। रोटेट एक्स, घुमाए, घुमाए।
रोटेटेक्स विधि। रोटेटेक्स विधि किसी तत्व को उसके एक्स अक्ष के चारों ओर एक निश्चित डिग्री पर घुमाती है।
रोटेट वाई विधि। रोटेट वाई विधि किसी तत्व को उसके वाई अक्ष के चारों ओर एक निश्चित डिग्री पर घुमाती है।
रोटेट जेड तरीका। रोटेट जेड विधि एक तत्व को उसके जेड अक्ष के चारों ओर एक निश्चित डिग्री पर घुमाती है।